एक छोटी से गाव में एक प्यारी सी लड़की लिली रहती थी। उनकी पास एक सुन्दर गुलाबी स्कूटी थी जिसे फूलों से सजाकर बनाया गया था। हर फूल में एक दिलचस्प बात छुपी थी, एक सपने की दूआ, एक नई खोज की इच्छा। एक सुबह, लिली ने अपनी प्यारी गुलाबी स्कूटी पर सवार होकर एक अनुखा सफर शुरू किया। आसमाल के रंगीनी धाराओं के साथ, वेवन्य जीवों की खेलने वाली जीलों की ओर बढ़ी। एक जील के किनारे रुक कर उन्होंने देखा कैसे सूर्यास्त के समय स्कूटी के फूल हसते रहे। फूलों की हसी ने उन्हें भी हसने पर मजबूर कर दिया और स्कूटी की साइड व्यू में जूलने लगी। फूलों की हसी के आलम में लिली और उनकी गुलाबी स्कूटी बन गई गाव के लोगों की मनुरंचक कॉमेडी शो और एसी तरह लिली और उनकी गुलाबी स्कूटी ने लोगों के चेहरों पर मुस्कान और हसी बिखेर कर साबित किया कि कभी कभी हसी ही सबसे बड़ा हो सकता है